देखिए ये सब चीजें विचारनिय बिंदू है और इस पर हमारे नेता निटने लेंगे और निशी तोर से जिस तरह का परिपेक्स चल लहा है उस परिपेक्स में जदि मुकेश सहने जी बिना कंडिशन बात रखते हैं तो उस पर हमारे नेता विचार जरूर देख रहे हैं आप में हूँ आपके साथ धीरत सिंग बोचहां विधानसवा स्रीट पर हो रहा है उपचुनाओ का परिणाम आने के बाद वियाई पी सुप्रीमो मुकेश सहनी दिल्ली पहुंचे हैं चर्चा है कि दिल्ली में वो राज़त सुप्रीमो और बिहार के पुर मुक्य मंतरी लालो परशाद यादो से मुलाकात कर सकते हैं क्योंकि लालो परशाद यादो का तबियत नसाथ चल रहा है और इसलिए वो दिल्ली एमस में फिलाल इलाज रत है का जा रहा है कि वो दिल्ली एमस में उन्हें उनसे मलाकात करने के लिए पहुंच सकते हैं इसको लेकर जब अगर वो एप्रोच करते हैं तो जरूर लालू प्रशाद यादव हो या नेता प्रतिपक्ष्ट यश्ट्रू यादव हो तो उसे मुलाकात करेंगे जब उनसे पूछा गया कि क्या आज भी मुकेश सहनी के लिए महागटबंदन और आरजएडी का दरवाजा खुला हुआ है तो इसको लेकर उन्होंने साबतर पर कहा कि जिस तरीके से पिछले बार उन्होंने जो महागटबंदन से निकलते वो घटना करम किया था उसको देखते हुए अगर मुकेश सहनी की और से कोई भी कंडिसन नहीं लगाया गया उसके बाद ही महागटबंदन में और तो आज भी उनके लिए दरवाजा खुला हुआ है क्या कुछ का रहा है लालो परशाद यादाव से मुकेश सहनी के मुलाकात को लेकर भोला यादाव छोड़ जाते हैं आप उनके विडियो के से मुचहां में जिस तरह से आरजडी जीती है उसके बाद यह क्यास लगाए लालो जीत को देखने जाएंगे मुलकात की कोई संभावना है क्या ऐसा तो अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है ना किसी तरह का कोई मैसेज आया है जड़ी मैसेज आयागा तो उस पर विचार किया जाएगा वैसे मिलने के लिए तो हमारे नेताद परतिपक्साद नेते जैसुप्रसाजाद यादव जी हैं वहां मिलेंगे अभी तो हमारे राष्ट्य अध्याग जी आस्वास्त हैं यह मिलते जुलते नहीं है किसी से जड़ी मिलना होगा तो वहीं मिलेंगे मुकेश साहने सर अप्रोच करेंगे तो क्या आज भी मार्णन के लिए उनके दर्वाजा खुला हुआ है लेखिए यह सब चीजें विचारनिय बिंदू है और इस पर हमारे नेता निटने लेंगे और निशी तोर से जिस तरह का पर करना उचित नहीं है अभी चुनाब अगला चुनाब में काफी दिन है और कंडिशन में बात करके बात को बरहना उचित नहीं है